हेलो फ्रेंड्स, आज का नाश्ता है हंड्रेड परसेंट नया और मज़ेदार नाश्ता और एकदम टेस्टी टेस्टी नाश्ता। और इस नाश्ते को हम काफ़ी ज़्यादा सब्जियों से मिलाकर बनाने वाले हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पर एक आलू लिया है, उसे छील लिया है और ग्रेट कर लिया है और साफ़ पानी से धो लिया है। और ये देखिए हमारा आलू अच्छे से धुलकर तैयार हो गया है। तो इन आलूओं को अब हम छान लेते हैं और एक दूसरे बर्तन में रख लेते हैं। अब देखिए आज की जो हमारी रेसिपी है उसे बनाने के लिए यहाँ पर हमने बेसन का इस्तेमाल किया है। तो इसके लिए हमें घर का कोई भी कप सेट करना है और उस कप से हमें दो कप बेसन लेना है। अब जितना हमने बेसन लिया है उतना ही हमें मैदा भी लेना है। मतलब 100 ग्राम बेसन है तो 100 ग्राम मैदा भी लेना है। उसके बाद हमने एक बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, इसे भी हम इसमें डाल देंगे। इसके बाद एक बारीक कटा हुआ टमाटर लिया है, इसे भी इसमें डाल देंगे। हरी मिर्ची डाल देंगे, चिली फ्लेक्स डाल देंगे और जो आलू हमने ग्रेट करके रखा था उसे भी हम इसमें डाल देंगे। अब इसमें हम नमक डालेंगे और चिली फ्लेक्स डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को चलाकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। पानी एक साथ नहीं डालना है। ये देखिए आधा गिलास पानी हमने डाल दिया है और इसे अच्छे से चला लेंगे। थोड़ा सा पानी और डाल लिया है। अब देखेंगे कि इसका कैसा घोल बनकर तैयार होता है। तो इस घोल को हमें ज़्यादा पतला नहीं रखना है। देखिए अभी थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा पानी और मिलाएँगे और अच्छी तरह से फेंट लेंगे। बस इस रेसिपी को बनाने के लिए जो हमें ये घोल है वो काफ़ी ज़्यादा टाइम तक फेंटना है, मतलब तीन से चार मिनट तक हमें इसे अच्छे से फेंटते ही रहना है। तो इस घोल से हम बनाने वाले हैं फ्लफी एकदम फूला फूला वाला वेज ऑमलेट। और हमारा ऑमलेट जैसा अंडे वाला ऑमलेट होता है ना, बिल्कुल एकदम उसी तरीके से बनकर तैयार होगा, एकदम फूला फूला। तो फ्रेंड्स आप हमारे इस घोल की कंसिस्टेंसी को देख सकते हैं। अब हम पाँच मिनट तक इस घोल को रेस्ट देंगे। इसके बाद हम इसमें आधा चम्मच जीरा डाल देंगे और इसे अच्छे से चलाकर मिक्स कर लेंगे। जीरा हमें पहले नहीं डालना है, जीरा को हमें बाद में डालना है। तो अब इस बैटर को फ्लफी बनाने के लिए यहाँ पर हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच इनो का। अब इनो को डालने के बाद इसमें एक चम्मच पानी डालेंगे और फटाफट इसे हम अच्छी तरह से चला लेंगे ताकि यह घोल जो हमारा है वो काफ़ी ज़्यादा फ्लफी हो जाए। जैसे ही इस बैटर में हम इनो को डालेंगे, आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा फ्लफी हो जाता है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ़। गैस पर हमें पैन को रखना है और मीडियम फ्लेम पर पैन को गर्म होने के लिए रख देना है। अब पैन में हम डालेंगे एक टुकड़ा बटर का और इसे घुमा लेंगे ताकि बटर हमारा चारों तरफ़ अच्छी तरह से फैल जाए। तो देखिए पैन में हमने बटर को डाल दिया है। अब जो बैटर हमारा है उसे भी हम धीरे धीरे करके पैन में डाल देंगे और पैन को हिला लेंगे ताकि यह अच्छे से सेट हो जाए।
अब हमें करना क्या है कि हमें पाँच मिनट तक इसे ढक देना है। पाँच मिनट ढकने के बाद ही हमें इसे चेक करना है। तो ये देखिए, मैं इसे ढक देती हूँ और पाँच मिनट के बाद आपको दिखाती हूँ। तो पाँच मिनट हो गए हैं तो चलिए चेक करते हैं। और ये देखिए, हमारा वेज ऑमलेट एक साइड से सिक चुका है और काफ़ी ज़्यादा बबल्स भी इसमें आ गए हैं। और ये फूल कर अपनी साइज़ से भी डबल हो गया है। तो अब हम इसके ऊपर भी थोड़ा सा बटर लेके लगा देते हैं और चारों साइड घुमा देते हैं ताकि बटर हमारा नीचे तक चला जाए। जब चारों साइड से हम बटर को घुमाएँगे तो पैन में बटर हमारा नीचे तक चला जाएगा और हमारा जो वेज ऑमलेट बन रहा है उसका टेस्ट काफ़ी ज़्यादा बटर की वजह से अच्छा आएगा। तो ये देखिए हमारा ऑमलेट एक साइड से सीख गया है तो अब हम इसे पलट भी सकते हैं या फिर आप अगर इसे नहीं पलटना चाहते तो आप इसे इसी तरीके से फोल्ड कर लीजिए। हाँ अगर आप इसके ऊपर और वेजीज डालना चाहते हैं तो इसके बीच में फोल्ड करने से पहले आप वेजीज को डाल दीजिए और फिर इसे फोल्ड कर लीजिए और फिर दो से तीन मिनट तक इसी तरीके से उलट पलट कर अच्छे से सेक लीजिए। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा वेज ऑमलेट बनकर तैयार है। इस ऑमलेट में आप अपनी मन चाहे सब्जियों को भी मिला सकते हैं और अपने बच्चों को भी खिला सकते हैं। बड़े बूढ़े बच्चों सबको यह वेज ऑमलेट काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। एकदम फ्लफी जालीदार ऑमलेट बनकर तैयार होगा जब आप भी एकदम इसी तरीके से ऑमलेट को बनाकर तैयार करेंगे। काफ़ी ज़्यादा लोग ऐसे होते हैं जो नॉनवेज नहीं खाते, वो अंडा वगैरह भी नहीं खाते। तो इसलिए ऑमलेट बनाने का सबसे सही और परफेक्ट तरीका यही है कि फुला फुला वेज ऑमलेट बनकर तैयार होगा। तो एक बिल्कुल इसी तरीके से आप भी इसी तरीके से बटर को लगा लीजिएगा और उलट पलट लीजिएगा। फ्रेंड्स, आपको हमारे चैनल पर नई नई जो स्नैक्स की वीडियो है वो आपको मिल जाएगी, आप चाहे तो उसे भी वॉच कर सकते हैं। आपको यह ऑमलेट की रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फ्रेंड्स, आप किस शहर से हमें देख रहे हैं वो भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।